स्वागत है आपका Trader's Point के और एक नए वीडियो में। आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं EIH share के बारे में। इस शेयर का करंट मार्केट प्राइस है नाइन्टी सेवन रुपीज़। इस शेयर का 52 वीक हाई प्राइस है वन फिफ्टी रुपीज़ और 52 वीक लो प्राइस है फिफ्टी थ्री रुपीज़। इस शेयर का मार्केट कैपिटल वैल्यू है six thousand sixty nine crore rupees. दोस्तों, ये कंपनी एक प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, पर कोविड के लॉकडाउन के वजह से इस कंपनी ने दो क्वार्टर से लॉस रिपोर्ट किया है। अब देखने वाली बात ये रहेगी कि नेक्स्ट रिजल्ट ये कैसा निकालती है। आइए दोस्तों देख लेते हैं इस शेयर की शेयर होल्डिंग पैटर्न्स। तो हम देख सकते हैं कि इसमें 35.25% प्रमोटर्स है और ज़ीरो प्लेज्ड प्रमोटर्स है। अब देख लेते हैं इस शेयर के कुछ इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल्स, जिसको हम माइंड में रख के शॉर्ट टर्म और इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। दोस्तों, सपोर्ट और रेजिस्टेंस समझने से पहले मैं आपको इस शेयर का एक ट्रेंड दिखाना चाहता हूँ। आप देख सकते हो 28 दिसंबर 2020 से ये शेयर कंटिन्यूस अप ट्रेंड में ही चल रहा है। ये जो लाइन है, ये लाइन इस शेयर के लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम कर रही है। देखो, इस शेयर ने यहाँ पे क्लोजिंग बेसिस पे एक बार, दो बार यहाँ पे सपोर्ट लिया, यहाँ पे एक बार सपोर्ट लिया और यहाँ पे भी इस शेयर ने कई बार सपोर्ट लिया। अगर दोस्तों आप करंटली देखना चाहते हो तो करंटली ये शेयर अभी सपोर्ट के इधर ही टिका हुआ है, तो ये बेस्ट अपॉर्चुनिटी रहेगा इस शेयर को बाय करने के लिए, क्योंकि अगर इस शेयर में कोई भी गिरावट आती है तो ये यहाँ से ही इसी लाइन से बाउंस बैक करके एक बुलिश रिवर्सल दिखा सकता है। और अगर इस शेयर ने ये वाला लाइन तोड़ दिया तो इसमें और भी गिरावट आने की संभावना रहेगी। तो आइए अब इस शेयर के कुछ इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल्स और सपोर्ट लेवल्स को समझ लेते हैं। दोस्तों, अगर हम इस शेयर के सपोर्ट की बात करें तो आप देख सकते हो 94 का लेवल इसके लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम करेगा, क्योंकि पहले भी दो बार इस शेयर ने इसी लाइन पे सपोर्ट लिया है और पहले इस शेयर ने यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया था दो बार और अभी सपोर्ट, तो फिर ये लेवल इसके लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम करेगा। अगर ये शेयर ने ये सपोर्ट तोड़ दिया तो इसमें बहुत बड़ी गिरावट आएगी। और अगर हम रेजिस्टेंस की बात करें तो आप देख सकते हो 102.80 का लेवल और 104.45 का लेवल, ये दोनों लेवल इस शेयर के लिए एक रेजिस्टेंस का काम करेंगे। और अगर इस शेयर ने ये दोनों रेजिस्टेंस को तोड़ दिया तो इसमें बहुत बड़ी तेज़ी आने की संभावना रहेगी। अभी मार्केट तो ऑल टाइम हाई पे है, पर ये शेयर ऑल टाइम हाई पर नहीं है, क्योंकि ये एक हॉस्पिटैलिटी टूरिज्म वाला शेयर था, इसके वजह से। दोस्तों, अभी बात आती है हम इस शेयर को बाय करें कि सेल करें, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप बाय कर रहे हो करंट मार्केट प्राइस पे तो आपको रिस्क बहुत ही कम रहेगा, क्योंकि आप क्लोजिंग बेसिस पे 94 का स्टॉप लॉस लगा सकते हो।
तो आपका रिस्क बहुत कम है। और रिवॉर्ड की बात करूं तो ये शेयर मुझे लगता है ये रेजिस्टेंस अभी तोड़ लेगा तो इसका शॉर्ट टर्म टारगेट रहेगा one one zero rupees, one one five rupees. तो ये शेयर के टारगेट ये है। स्टॉप लॉस मैंने बोला आपको 94 का है। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।